ग्रेटर नोएडा में बसे एक छोटे से गांव सुनपुरा में सन 2016 से संचालित है संस्थानम अभय दानम, एक ऐसी संस्था जिसमें मूक प्राणी एवं असहाय पशु पक्षियों के पालन पोषण से लेकर चिकित्सा तक की उत्तम व्यवस्था की जाती है। संस्था में उपस्थित चिकित्सक एवं अन्य सदस्य दिल्ली एनसीआर एवं अनेक क्षेत्रों से 24 घंटे असहाय पशु पक्षियों का रेस्क्यू कर जीवन दान देने का नेक कार्य कर रहे हैं। संस्था में ज्ञान दानम गुरुकुल भी चलाया जा रहा है, जहां छोटे बच्चों को लौकिक शिक्षा के साथ जैन धर्म एवं जीवन उपयोगी संस्कार भी दिए जा रहे हैं। शिक्षा ही नहीं बल्कि बच्चों के रहने एवं खाने की भी निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इनके साथ ही संस्थान में औषधानम आयुर्वेदिक एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र में चिकित्सकों के परामर्श से लोगों का उपचार निःशुल्क किया जाता है। संस्था में हथकरघा एवं हस्तशिल्प प्रशिक्षण केंद्र भी संचालित है, जिसमें युवाओं को विभिन्न कलाओं का निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। सन 2017 में इस परिसर में श्री दिगंबर जैन मंदिर की स्थापना भी की गई, जहां अरिहंतगिरी तमिलनाडु से लाई गई मूलनायक भगवान शांतिनाथ की मनोहारी प्रतिमा लगभग 500 वर्ष प्राचीन है। प्रतिमा इतनी निराली है कि हर कोई इन पर मोहित हो जाता है। मंदिर जी में प्रतिदिन प्रभु का अभिषेक, शांति धारा एवं पूजन होता है। वर्तमान में पशुजन्य दुग्ध पदार्थ क्रूरता मुक्त न होने के कारण यहाँ अभिषेक हेतु वनस्पतिजन्य विकल्पों जैसे कि नारियल जल, पुष्प एवं फलों के रसों का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र पर हस्तलिखित पांडुलिपि संग्रहालय, जैन वीगन ऑर्गेनिक भोजनालय, गुरुकुल निर्माण का कार्य निरंतर चल रहा है। यदि आप भी ऐसे मनमोहक स्थान संस्थानम अभयदानम के किसी भी कार्य एवं क्षेत्र में सहयोग देना चाहते हैं तो संपर्क करें nine eight six eight three five six nine four six, nine three two nine three double two zero four zero. आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले।
तो ये जो तीनों ज्ञान हैं ये मिथ्या ज्ञान भी हो सकते हैं। क्या केवल ज्ञान विपरीत ज्ञान हो सकता है? केवल ज्ञान का उल्टा ज्ञान हो सकता है क्या?
नहीं हो सकता। तो आचार्य महाराज ने बहुत ही गंभीरता से इसमें केवल तीन ज्ञान लिए। क्या मन परे ज्ञान विपरीत हो सकता है? क्या किसी के मन को जान रहे हैं? भाई वो तो दिगंबर मुनि महाराज को हो रहा है, सम्यक ज्ञान के साथ में ही हो रहा है, उसमें भी जो आगे वाला है तो केवल ज्ञान तक जाके रुक रहा है। तो मने परे ज्ञान भी विपरीत मिथ्या नहीं हो सकता। आप अंदाजा अगर लगा रहे हैं कि उसने मन में क्या सोचा होगा, तो भैया वो तो हंड्रेड परसेंट विपरीत ही है। वो मने परे ज्ञान आपको नहीं हुआ है, वो तो आप कह रहे हैं कि उसने ऐसा किया, वो पक्का ये सोचा होगा उसने, तो आपको कोई मने परे ज्ञान नहीं हुआ है, आप तो ऐसे ही अंदाज लगा रहे हैं। तो मने परे ज्ञान जो वास्तव में होगा सीधे आत्मा से, वो कभी भी विपरीत नहीं हो सकता। परंतु ये तीन जो ज्ञान हैं वो कैसे हो सकते हैं? विपरीत हो सकते हैं। विपरीत ज्ञान को मिथ्या ज्ञान भी कहते हैं। मति ज्ञान, श्रुत ज्ञान और अवधि, ये जो तीन ज्ञान हैं ये विपरीत ज्ञान भी हो सकते हैं। अर्थात मति, श्रुत और अवधि ज्ञान के विपरीत ज्ञान भी होते हैं। ये सम्यक ज्ञान नहीं होते। सम्यक ज्ञान में कौन कौन से ज्ञान आए? मति, श्रुत, अवधि, मने पर्य, केवल। और विपरीत ज्ञान का दूसरा नाम क्या है? मिथ्या ज्ञान। यानी कि मिथ्या ज्ञान के कितने प्रकार आए? तीन प्रकार। को अगर खाली कोई पूछे ज्ञान कितने प्रकार के होते हैं, ज्ञान सम्यक ज्ञान नहीं पूछा हमने, हमने क्या कहा? ज्ञान कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के। पांच सम्यक ज्ञान, तीन मिथ्या ज्ञान। कोई पूछे सम्यक ज्ञान कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। कोई पूछे मिथ्या ज्ञान कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। तो ज्ञान कितने प्रकार के हुए? आठ प्रकार के। विपरीत ज्ञान को मिथ्या ज्ञान भी कहते हैं, यानी कि सम्यक ज्ञान का विपरीत मिथ्या ज्ञान।
ठीक है, आपका वैसे कक्षा का आज का समय हो गया है, लेकिन ये सूत्र जल्दी से कंप्लीट करते हैं, फिर कल इसका रिवीजन करेंगे। अब ज्ञान कितने प्रकार का? दो प्रकार का, सम्यक ज्ञान और मिथ्या ज्ञान। सम्यक ज्ञान में मति, श्रुत, अवधि, मने पर्यय और केवल। इसमें क्या हो जाएगा? मति का उल्टा कुमति, श्रुत का उल्टा कुश्रुत, यानी कि उल्टा जिनवाणी को समझ लेना, उसका कुछ और अर्थ समझ लेना। अवधि का उल्टा, अवधि ज्ञान तो है लेकिन उल्टा ज्ञान है अवधि ज्ञान में, वो जीव कुछ था और उसका विपरीत समझ लेना। को अवधि, पिछले भव में उस जीव ने किया अच्छा था लेकिन समझ क्या लेना, कुअवधि ज्ञान की वजह से उसका विपरीत समझ लेना। मने पर्याय ज्ञान और केवल ज्ञान का विपरीत नहीं होता। को अवधि का दूसरा नाम कई जगह विभंगावधि भी आया है। क्या आया है? विभंगावधि, विभंग अवधि को भी कुअवधि ज्ञान कहते हैं। इस प्रकार सारे ज्ञान मिला के कितने ज्ञान हो गए? आठ ज्ञान हो गए। तीन सम्यक और तो पांच सम्यक और तीन मिथ्या, कुल कितने हो गए? आठ प्रकार के ज्ञान होते हैं इस प्रकार। ठीक है, इस प्रकार ज्ञान आठ प्रकार के, पांच सम्यक और तीन मिथ्या। जल्दी से एक उदाहरण देखते हैं, उसके बाद ये वाला आपका कंप्लीट होगा। ऐसा शास्त्रों में उदाहरण आया है, ऐसा जिनवाणी में आया है कि स्वर्गों में जितने भी अकृत्रिम चैत्यालय होते हैं या हमारे मध्य लोक में भी ढाई दीप और ढाई दीप के बाहर भी जो और नीचे ऊपर ज्योतिष और भवनवासी देवों के अभ्यंतरों के विमान हैं, वहां पर भी बहुत सारे अकृत्रिम चैत्यालय होते हैं। उन सभी में जिनेंद्र भगवानों की चिन्ह रहित प्रतिमाएं रत्नमयी होती हैं, है ना। नंदीश्वर दीप भी आपने सुना होगा, तो उसमें भी जिनेंद्र भगवानों की बिना चिन्ह के रत्नमयी बहुत ही सुंदर प्रतिमाएं होती हैं। तो जब किसी जीव का जन्म स्वर्ग में हो गया।
या किसी भी अन्य देवता में हो गया, भवनवासी व्यंतर या ज्योतिष में या नरक में भी हो गया, तो वहां पर क्या है, दो प्रकार के स्वर्गों में <clears throat> देवता हो सकते हैं। एक हो सकते हैं सम्यक दर्शी, यानी कि पहले से ही उनको सम्यक दर्शन है, सभी तत्वों पे सच्चा सच्चा श्रद्धान है। और एक हो सकते हैं कि तप इत्यादि किया और भवनवासी ज्योतिष यंत्र में देवता बन के पैदा हो गए, परंतु सम्यक दर्शन नहीं था। अब यहां पर वहां जब वो पहुंचे, उसके बाद उन्होंने देखा कि सभी देवतागण जिनेंद्र भगवान की आराधना करते हैं और उनके समोसरण इत्यादि में जाते हैं, तो लेकिन मजबूरी वश कि यहाँ पर और कोई देवता है ही नहीं, तो इनकी पूजा अर्चना करनी है। तो बाकी के जो मिथ्यादर्शी वाले थे वो भी साथ में जाते हैं बिना श्रद्धान के। किस रूप में जाते हैं? एक शब्द आया है ग्रंथों में, कुल देवता, कि ये मेरे कुल देवी हैं, ये मेरे कुल देवता हैं। भेड़ चाल में जैसे हम यहाँ पर भी जाते हैं ना, बहुत सारे मनुष्य लोग पता नहीं है कि उन्होंने कुल देवता में क्या गुण थे, उस कुल देवी में क्या गुण थे, हम क्यों उनके पूजा अर्चना पे जा रहे हैं। बहुत सारे लोग मजार इत्यादि पे भी जाते हैं, तो उन्होंने क्या किया था ऐसा, क्या हम उनसे गुण प्राप्ति के लिए उनकी पूजा अर्चना कर रहे हैं। बिना कुछ उनका इतिहास जाने हम उनको एक कुल देवता के रूप में कि ये कर रहा है तो हम भी कर देते हैं। तो बस मिथ्या दर्शन के साथ में बिना जाने हुए स्वर्गों में भी या फिर भवनवासी व्यंतर इत्यादि लोग जब जिनेंद्र भगवान की पूजा आराधना करते हैं तो कौन सा ज्ञान कहलाता है? मिथ्या ज्ञान। कर रहे हैं परंतु बिना जाने हुए। और जब पहले से ही श्रद्धान के साथ कर रहे हैं तो क्या कहलाएगा? बात दोनों सेम है, वो व्यक्ति भी वही मंत्र पढ़ रहा है, वही पूजा कर रहा है, वही आराधना कर रहा है, दूसरा भी वही कर रहा है। एक सच्चे श्रद्धान के साथ कर रहा है, एक कुल देवता मान के कर रहा है कि ये भी कर रहे हैं तो यही होता होगा, इनको करने से ये मिलता होगा। तो वो कौन से ज्ञान के साथ कर रहा है? बस भावों का खेल है। सम्यक ज्ञान और मिथ्या ज्ञान में ज्ञान सेम हो सकता है, परंतु बिना श्रद्धा के किया तो मिथ्या ज्ञान, श्रद्धा के जानकर किया तो सम्यक ज्ञान। थोड़ा सा फर्क है उसी ज्ञान में। तो उसके किसी के कहने सुनने में आके किया, तो यहीं पर हम चारित्र की बात करते हैं आगे बढ़ के कि जब हमने कोई दिगंबर मुनि बन गया, बहुत तप कर रहा है, एक टांग पे खड़े होकर छह छह महीने का उपवास कर रहा है, लेकिन उसे पता ही नहीं है कि क्यों कर रहा हूं, तो तप तो किया लेकिन किसमें किया?
मिथ्या में किया, बिना सच्चे श्रद्धान के साथ किया कि ये मोक्ष प्राप्त करने के लिए है, कर्मों की निर्जरा के लिए है, इससे मेरे कर्मों का ऐसे ऐसे क्षय होगा, इसलिए नहीं किया। क्यों किया? कि मुझे ऐसा तप करने से आगामी भव में ये सुख मिल जाएगा, या वर्तमान भव में मेरी इतनी ख्याति होगी, मेरे इतने भक्त बन जाएंगे, मेरे पास इतना रुपया पैसा आएगा, मेरे बड़े-बड़े आश्रम बन जाएंगे, मेरा बहुत नाम होगा। तप तो बहुत ज्यादा कर लिया, लेकिन किस लिए किया? मिथ्या के साथ किया। एक अंतिम उदाहरण देके अपनी बात को आज की क्लास समाप्त करेंगे। ऐसा ग्रंथों में आया है कि रावण के पास इतनी शक्ति थी कि वो उस भव में तप कर लेता तो वो अवश्य ही मोक्ष प्राप्त कर लेता, परंतु वो क्या था? प्रतिनारायण था, तो इसलिए उस भव से उस बेचारे को मोक्ष नहीं होना था। उसने जब बहुरूपणी विद्या की सिद्धि करी तब उसने इतना तप किया 21 दिन तक, इतना गंभीर रूप से कि वो तप अगर मिथ्या के साथ ना होकर अगर सम्यक भावना से करता तो अवश्य ही उसको मोक्ष की प्राप्ति भी हो सकती थी। परंतु उसने क्या किया कि मुझे बहुरूपणी विद्या सिद्ध करनी है, किसी इच्छा के साथ में किया, मोक्ष की इच्छा से रहित होकर संसार चक्र के मुक्ति का नाश ना करके उसने संसार की इच्छा कर ली। तो कौन सा ज्ञान हो गया, कौन सा तप हो गया वो वाला, उसका मिथ्या तप हो गया। तो अगर आपने मोक्ष प्राप्त करना है, जो पहला सूत्र था सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणी मोक्ष मार्ग, अगर मोक्ष के मार्ग पे आगे बढ़ना है तो सम्यक वाला आपको काम करना है, मिथ्या वाला काम आप कर लो, भले ही उतना ही आपने तप इत्यादि किया, परंतु क्या हो जाएगा, वो मिथ्या के साथ माना जाएगा, उससे आपको फल नहीं मिलेगा, संसार ही मिलेगा। ऐसे ही एक उदाहरण सुभौम चक्रवर्ती का भी आता है कि सुभौम चक्रवर्ती को रमोकार मंत्र पर श्रद्धा नहीं थी। चक्रवर्ती होने के बाद भी उसको मात्र एक संकट निवारण मंत्र की तरह वो पता था। तो जिस जो उसका रसोईया था, जिसको उसने गरम पदार्थ फेंक कर मृत्यु के घाट उतारा था, उस रसोइये ने आकर देव पर्याय से उससे बदला लिया और उससे एक पानी में रमोकार मंत्र लिखवा कर पैर लगा दिया। तो अब नरक कौन गया? सुभौम चक्रवर्ती गया। रसोइयों को कुछ हुआ क्या? जो देव बन गया उसको कुछ नहीं हुआ, क्योंकि चक्रवर्ती होने के बाद भी उसको बस ये पता था कि रमोकार मंत्र से ये होता है, उसको उसका मतलब नहीं पता था, सच्चा श्रद्धा नहीं था। पानी में लिखा तुरंत मिट चुका था, फिर भी पैर लगाया और मरण को प्राप्त करके नरक चला गया। तो ऐसे जीवों की मिथ्या ज्ञान की वजह से दुर्गति हो जाया करती है। तो हमें बहुत ध्यान रखना है, हमने अगर ये जो भी ज्ञान प्राप्त करना है तो सम्यक दर्शन के साथ, सच्चे श्रद्धान के साथ करना है। ऐसे नहीं कि इसको पढ़ने से मेरा ये फायदा हो जाएगा, तत्वार्थ सूत्र रट लेते हैं तो भैया ये मिल जाएगा, मकान बन जाएगा, गाड़ी आ जाएगी, बहुत सारे सुख सुविधाओं के सामान बन जाएंगे। नहीं भैया, तत्वार्थ सूत्र पढ़ना है तो मोक्ष मार्ग के बढ़ने के लिए पढ़ो, कहीं जगत पे नाम करने के लिए, ख्याति करने के लिए या रुपया पैसा इकट्ठा करने के लिए पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। वो तो पढ़ने के बाद भी आपने मिथ्या ज्ञान का और अर्जन कर लिया। तो इन्हीं शब्दों के साथ आपकी क्लास में आज काफी ज्यादा समय हो गया है, हम सभी को विदा लेते हैं। कल की क्लास में आगे का सूत्र पढ़ेंगे और जहां तक संभव होगा कल आपका पहला अध्याय कंप्लीट होने का पूरा प्रयास करेंगे। जय बोलिए Mahaveer Bhagwan की जय, बोलिए आचार्य गुरुवर श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय, बोलिए चारित्र चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय, बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की। सभी को जय जिनेंद्र।
प्राकृतिक वातावरण में स्थित है। यहाँ बहुत सुंदर हसमुख प्रतिमा है नेमिनाथ भगवान की, मुनीश्वर भगवान की, की दर्शन करके मन प्रफुल्लित हो जाता है। यहाँ पे गौशाला चल रही है पशु पक्षियों के लिए, प्राकृतिक वातावरण है और खाने की भी यहाँ उत्तम व्यवस्था है। बहुत ही अच्छा लगा, बार बार आने का मन कर रहा है। तीर्थंकर लेनी आना चाहिए। सभी जैन बंधु यहाँ पधारे और दर्शन करके अपने आप को कृतार्थ माने, धन्य माने।
नदी के अंदर से ये प्रतिमा निकली है, ये पूरा मंदिर नदी में से निकला है। आप सभी को यहाँ के दर्शन करने चाहिए और जरूर से आना चाहिए।
यहाँ पे गौशाला और हथकरघा का काम भी चलता है और बहुत ही अतिशयकारी प्रतिमा है, बहुत ही सुंदर, जिसको देखते ही मन ऐसा करता है कि बार बार यहाँ मंदिर आए और बार बार दर्शन करें।
प्रतिमा इतनी अतिशयशाली है कि दोबारा वापस मंदिर फिर दर्शन करने आए हम लोग।
आचार्य श्री उमा स्वामी विरचित Tattvartha Sutra Pathshala. मंगल आशीर्वाद परम पूज्य आचार्य श्री 108 श्रुत सागर जी महाराज, परम पूज्य आचार्य श्री 108 प्रमुख सागर जी महाराज। प्रेरणा स्रोत परम पूज्य मुनि श्री 108 प्रणम्य सागर जी महाराज एवं परम पूज्य पाठशाला प्रणेता मुनि श्री 108 अनुमान सागर जी महाराज। नमन करता स्वर्गीय श्री उमाशंकर जैन गाजियाबाद वाले। प्रायोजक ज्ञानदानम गुरुकुल।